तो हरियाणा के अंदर हनुमान जी कई बिरादरियों के अंदर, कई परिवारों के अंदर तो कुलदेव की तरह भी माने जाते हैं। हरियाणा के कैथल का एक अलग इतिहास है भगवान हनुमान से। बट हनुमान का जो जिस तरह से प्रे किया जाता है भगवान हनुमान को, वो दो चीज़ें क्लियर करता है। एक तो राम भक्तों की भूमि है, क्योंकि हरियाणा के अंदर नमस्ते प्रणाम कम चलता है, राम राम चलता है।
राम राम जी।
तो अगर आप हेलो हाय बोलते हैं तो भी राम राम है, हाय बोलो राम राम, हेलो बोलो राम राम, नमस्ते बोलो राम राम, क्या हाल है राम राम, निकलते हो कहीं से बाय बोलते हो राम राम, ठीक है, अलविदा बोलते हो राम राम, तो एवरीथिंग is Ram Ram. तो वो राम का नाम इतना ज़्यादा इनग्रेन्ड है हरियाणा की सभ्यता सिविलाइजेशन में। और उसी के साथ हनुमान भी है। हरियाणा के अंदर अलग अलग जगह कई हर गांव के अंदर या कुछ क्लस्टर हो गांव के अंदर कोई अखाड़ा है जो अखाड़ा बहुत मशहूर है। हर अखाड़े के अंदर एक हनुमान जी के नाम की एक मूर्ति इस्टेब्लिश है। आप जाते हैं, आप हनुमान जी का टीका करते हैं, नमस्ते करते हैं, वहाँ से आशीर्वाद लेते हैं और फिर आप रेसलिंग में लग जाते हैं, क्योंकि Hanuman is also an expression one of utmost devotion and then great physical power but being centered also. So it is not just about being very powerful, but being in much control of that power as well. तो वो हनुमान एक्सप्रेस करते हैं। और उसी तरह से हमारे जो फिजिकल कॉम्बैट स्पोर्ट्स हैं, जैसे रेसलिंग हो गया, उसके अंदर हनुमान बहुत इंपॉर्टेंट है। तो हनुमान की आपको पूजा आप पूरे हरियाणा में कहीं ना कहीं आपको हर जगह मिल जाएगी। खास ही प्यार है हनुमान को, मुझे प्यार है। मैं जब प्राण प्रतिष्ठा हुई श्री राम मंदिर की, आ, मुझे उस दिन उस दिन के आसपास मुझे थोड़ा रियलाइज़ हुआ कि मुझे आज मुझे अब लगभग अठारह वर्ष हो गए हैं मंगलवार को व्रत रखते हुए, अठारह वर्ष कंसिस्टेंटली हनुमान जी के नाम का व्रत रखते हुए। तो मुझसे कोई क्या जाने कि मेरे लिए भगवान राम क्यों कितने इम्पोर्टेंट है, क्योंकि मैं तो हनुमान जी के नाम का हर दिन हर हफ्ते एक दिन व्रत रखता हूँ। तो उसी तरह से हरियाणा के अंदर हनुमान की भूमिका बहुत ज़्यादा है।